भाई यो बहनों, ये धर्ती महान साहित्यकार पनिश्वरनात रियनु जी की जन्मस्थली भी है। अभी उनके सुपुत्र जी के द्वारा मुझे मशूर से उपन्यास मैला आंचल मुझे बैठ किया गया। उस मैला आंचल में लिखा है और बहुत इस सदिक तरीके से पनिश्वरनात जी ने लिखा है। मैं साधना करूँगा, मैं साधना करूँगा ग्राम वासिनी भारत मा के मैले आंचल तले। मैं साधना करूँगा ग्राम वासिनी भारत माता के मैले आंचल तले। आप सोच रहे होंगे इस चुनाव सभा में भी मैं पनिश्वरनात जी की उनके साहिते की चत्ता क्यों कर रहा हूं। लेकि इस वाक्य के पीछे जो भाव है जो शब्त है वो हम सब की प्रेरणा है महत्वपूण है। भारत माता ग्राम वासिनी मैला अंचल और साधना। भावी और भेनों आज ये पंक्तिया इसलिए भी अहन है क्योंकि कुछ लोगों को आजकल भारत माता की जैकारा पर भी उनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं। उनको दर्द होने लगता है जिने भारत माता से दिक्कत होगी जो भारत तेरे तुकड़े होंगे ये नारे लगानों वालों के साथ जाके खड़े हो जाते हैं। वो भारत के विकास के लिए साधना भी कैसे कर पाएंगे। खुझ को मा भारती के लिए खपाभी कैसे पाएंगे। मैं जरा ऐसे लोगों को आज एक करारा जबाब देना चाहता हूँ। आप मेरा साथ देंगे। आपकी आवाज उनके कानों तक मैं पहुँचाना चाहता हूँ। बारत तेरे तुकडे होंगे। ये बोलने वालों के सीने पर आपका एक शब्द एक एक शब्द पहुचना चाहिए। उनके कान फट जाने चाहिए। बारत के प्रती उनका जो भाव है उसको गहरी चोट लगनी चाहिए। आप बोलेंगे, बोलेंगे, जोर से बोलेंगे, हाथ उपर करके दोनों मुठी बंद कीजिए। बारत माता की, बारत माता की। साथियों, किसी भी जाती से पहले, किसी भी पंस से पहले, हम भारतिय है, हमारी पहचान भारतिय है। मा भारति की सेवा, उसकी साधना की, इस भावना के साथ ही, बीते पांच वर्षों में, पूरी इमानदारी से, मैंने आपकी सेवा करने का प्रयास किया है। इसी सेवा भाव से देश का विकास होता है।